इस फिल्म की शुरुआत में हम मेलेना नाम की एक महिला को देखते हैं जो दिखने में बेहद खूबसूरत है। मेलेना एक छोटे शहर में रहती है और इस शहर की सबसे खूबसूरत महिला है। और हर आदमी जो में रहता है, यह शहर उससे बहुत प्यार करता है और इस शहर के सभी पुरुष चाहते थे कि मेलेना उनका हो जाए। लेकिन दूसरी महिलाएँ इस शहर के लोग उससे ईर्ष्या करते हैं और मेलेना जैसा बनना चाहते हैं। और हम देखते हैं कि एक बच्चा है, इस कस्बे में रेनेटो कहा जाता है। वह मेलेना से काफ़ी छोटे हैं। और एक दिन रेनेटो एक नई बाइक लेता है और वह अपने दोस्तों को दिखाएँगे। तभी उसके दोस्त उससे बात करते हुए कहते हैं कि हमने सुना है कि मेलेना होने वाली है, यहाँ आओ। और ये सभी लोग उसे देखना चाहते थे और इस प्रकार वे एक ही समय पर एक ही स्थान पर बैठे रहे। जब भी मेलेना वहाँ से गुजरने लगती है और ये लोग उसे देखते हैं तो जब रेनाटो पहली बार उसे देखता है तो देखता ही रह जाता है। उसने उसकी ओर देखा और अपनी आंखें उससे नहीं हटा सका। जब मेलेना वहाँ से निकलती है तो ये लोग पीछा करना शुरू कर देते हैं उसे फिर से। ये लोग तब तक उसका पीछा करते रहते हैं जब तक मेलेना शहर के अंदरूनी हिस्से तक नहीं पहुँच जाती। तब हम देखते हैं कि मेलेना के पिता एक हैं उस्ताद। उन्होंने अपने स्कूल में छात्रों को पढ़ाया और ये लोग अपनी कक्षाओं में बैठे हैं और ये लोग अभी भी बात कर रहे हैं मेलेना पर अलग अलग तरीकों से। और ये लोग मेलेना के पिता की भी चिंता करते हैं। स्कूल के बाद रेनाटो मेलेना के पास जाता है और वह उसकी ओर देखता है और मेलेना अपने घर में उदास है। हमें पता चला कि मेलेना के पति उस दौरान सेना के साथ थे। अब तक का युद्ध, वह वापस नहीं आया। दूसरी तरफ हम रेनाटो और उसके दोस्त को देखते हैं जो आप हैं। मेलेना की बात हो रही है। रेनाटो के दोस्त ने उसे बताया कि एक बार मेलेना ने मुझसे एक सिगरेट और बाकी सिगरेट लाने के लिए कहा था। लोगों ने ये भी कहा कि मेलेना एक अच्छी महिला नहीं है और समाज में कई तरह की बातें फैली हुई हैं मेलेना के बारे में। इसके बाद देखा गया कि रेनाटो मेलेना को काफी पसंद करने लगे। रेनाटो ये बातें कई लोगों से सुनता है जो मेलेना एक अच्छी महिला नहीं है और वह सबके साथ खुलकर बात करती हैं। अब धीरे धीरे रेनाटो भी मेलेना और अब के बारे में कल्पना करने लगता है। वह उसके साथ मेलेना के बारे में सोचने लगता है। अब रेनाटो एक वयस्क की तरह जीना चाहता था, लेकिन वास्तव में वह एक वयस्क था। एक बार रेनाटो नाम के लड़के ने अपने पिता की पैंट काटकर खुद पहन ली क्योंकि उन्हें उसके शॉर्ट्स पहनना पसंद नहीं था। उसके पिता इस बात पर उस पर बहुत गुस्सा हो जाते हैं और उसे मारते हैं, लेकिन रेनाटो अभी भी नहीं सुधरा है और अब भी वह जारी है। पूरे समय में लेना का पीछा करना और मेलेना को उसके द्वारा बनाए गए छेद से देखना, जबकि मोलिना को नहीं पता कोई क्या देख रहा है इसके बारे में कुछ। तभी अचानक मेलेना तक यह खबर पहुंचती है, उनके पति शहीद हो गए युद्ध। ये खबर सुनकर मेलेना काफी गुस्सा हो जाती है और यही रोने लगती हैं। हमें पता चला कि मेलेना उससे प्यार करती थी। जब उसे पता चला कि उसका पति युद्ध में मारा गया है तो उसके पति को बहुत दुख हुआ। तो इंतजार करना बंद करो उसके लिए। और एक दिन रेनाटो कहीं काम करता है और लोगों को मेलेना के बारे में अलग अलग तरीकों से बात करते हुए सुनता है। वह महसूस करता है मानो केवल वही मेलेना के बारे में सच्चाई जानता था। और अब मुझे हर किसी को बताना होगा कि मेलेना नहीं है बुरी पत्नी और बस अपने पति से प्यार करती है।
रेनाटो अब मेलेना को उसके पिता के घर पर भी देखना शुरू कर रही है। वह उसकी कल्पना ऐसे करने लगता है मानो मेलेना ने उसे पा लिया हो, और वह मेलेना से कहता है, चिंता मत करो, मैं तुम्हारे और उसके साथ हूँ। उसका दिल मेलेना से बात करता है। फिर हम देखते हैं कि रेनाटो चर्च जा रहा है और भगवान से प्रार्थना कर रहा है कि वह भगवान की देखभाल करे मेलेना के ऊपर। इसके बजाय मैं हर दिन यहाँ मोमबत्तियाँ जलाऊँगा। वहीं दूसरी तरफ़ हमें मेलेना के पिता खड़े नज़र आते हैं। एक पत्र जिसमें यह लिखा है, मेलेना का रोमांस शहर में हर किसी के साथ जारी है और आपकी बेटी के साथ। यह सुनना एक अच्छी महिला नहीं है। उसके पिता को बहुत गुस्सा आता है और अब वह मेलेना को अपनी बेटी मानने से इनकार कर देते हैं और उसे अपना घर छोड़ने के लिए कहता है। और अब मेलेना फिर से अकेली थी। जब रेनाटो को पता चलता है कि मेलेना अकेले रहने के लिए लौट आई है, फिर वह दोबारा अपने घर से बाहर आता है और उसे बाहर से देखने लगता है। वही छेद। एक रात जब वह मेलेना के घर जाता है तो देखता है कि उसके घर में एक पुलिस वाला है। आवास। यह सब ऐसा लग रहा था मानो उनका वास्तव में कोई अफेयर चल रहा हो। यह देखकर रेनाटो को बहुत बुरा लगता है और वह सोचता है कि मैं वह उसे एक अच्छी महिला मानता था और मैं दूसरों को यह बताने वाला था कि मेलेना एक अच्छी महिला है, लेकिन वह इस पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं करता। उसी समय पुलिसकर्मी घर छोड़ देता है और रेनाटो छिपना शुरू कर देता है। बेटा, जब पुलिसकर्मी बाहर जाता है तो उसे वहाँ एक डॉक्टर मिलता है। यह डॉक्टर पुलिसकर्मी मेलेना को बताता है, वह मुझसे शादी करने जा रहा है, तो तुम अंदर क्या कर रहे थे? और इसी बात को लेकर दोनों के बीच लड़ाई छिड़ जाती है। तब से तो उसके बाद पुलिस भी वहाँ आ गई। पूरे शहर में यह बात फैल रही है कि मेलेना के पास एक बीमारी है, शादीशुदा आदमी के साथ रोमांस, और इसके लिए आपको जेल भी हो सकती है। अब मेलेना काफी गुस्से में आ गई हैं। फिर वो वह एक वकील से मिलने जाता है और उस वकील से कहता है कि मुझे उसकी मदद की जरूरत है और फिर यह केस जीते और सब कुछ। पता है डॉक्टर इस केस को जीतने के बाद क्या झूठ बोल रहा था। वहीं वकील मेलेना पर दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है और मेलेना कोशिश कर रही है। उसे रोकना मुश्किल है लेकिन वह कुछ नहीं कर सकती और रेनाटो यह सब होते हुए देखता है और जब वह यह सब देखता है तो उसे गुस्सा आता है, बहुत उबाऊ। उसी समय हम देखते हैं कि दुश्मन इस शहर पर हमला कर रहा है और मेलेना के पिता की हत्या कर दी गई। जब मेलिना को अपने पिता की मृत्यु के बारे में पता चलता है तो वह बहुत दुखी हो जाती है क्योंकि उनके पास ऐसा करने वाला कोई नहीं बचा था। उसका और मेलेना को अपने पति की वजह से मिलने वाली पेंशन का ख्याल रखें, यह भी अब बंद हो गया है। इसका परीक्षण किया गया और इसे यही करना चाहिए था। और थोड़ी देर बाद वह कैंची लेता है और काटना शुरू कर देता है उसके बाल और सोचती है कि यह दुनिया मुझे एक बुरी औरत कहती है, तो अब मैं कब एक बुरी औरत बन गई हूँ। रेनाटो यह सब देखता है, तब उसे बहुत बुरा लगता है और यह बात उसे बहुत परेशान करती है। और रेनाटो हमेशा खाना पीना बंद कर देता है मेलेना के दुख में। जब उसके पिता को पता चलता है तो उसके पिता वही करते हैं जो रेनाटो चाहता था। उसके पिता रेनाटो को एक ऐसी जगह ले जाते हैं जहां रेनाटो अपनी इच्छा पूरी कर सके। दूसरी ओर हम मेलेना को देखते हैं। अब वह एक बुरी औरत बन गई थी और अब शहर के सभी पुरुषों को उसके पास आना पड़ता था।
और इस कारण से इन लोगों की पत्नियों को बहुत बुरा लगता है और वह बहुत गुस्से में है और बाल को इतना मारता है और फेंक देता है शहर के बाहर। उसके बाद हम देखते हैं कि मेलेना का पति वापस आ गया और जीवित है और किसी ने उसके बारे में बुरी खबर फैला दी है मेलेना के पति। इसके बाद वह अपने घर जाता है, लेकिन देखता है कि मेलेना कहीं नहीं है। अन्य लोग, वे उसके घर में रहते थे और उसने सभी से मेलेना के बारे में पूछा और वे सभी कहते हैं कि उसकी पत्नी एक बुरी लड़की बन गई है। पत्नी और अब वह यहाँ नहीं रहती है जब वह यह जानने के लिए अपने दोस्तों से मिलने जाता है। फिर आपके दोस्त उसका मज़ाक उड़ाओ न कि उसका समर्थन करो और ये लोग उसका अपमान करते हैं और ये लोग उसे मारकर फेंक देते हैं। वहाँ जब रेनाटो सब कुछ देखता है तो उसके बाद दर्द होता है। वह सोचता है कि केवल मैं ही मेलेना की हकीकत जानता हूँ और अब मैं सभी को मेलेना के बारे में बताऊँगा कि वह एक अच्छी महिला है। उसके बाद रेनाटो ने एक पत्र लिखा। मेलेना के पति ने उससे कहा कि मेलेना बुरी औरत नहीं है, हालाँकि गाँव वालों ने उसे एक बुरी औरत बना दिया। इन कंपनियों के लोगों ने मेलेना के बारे में बहुत बुरी बातें कहीं। ये बातें सुनकर मेलेना को बहुत गुस्सा आया। रेनाटो ने यह सब अपने पत्र में लिखा है और मेलेना के पति को बताया है कि उसके साथ क्या हुआ और उसे कैसे निर्वासित किया गया। यहाँ से जब मेलेना के पति ने यह पत्र पढ़ा तो उन्हें यहाँ के लोगों पर बहुत गुस्सा आया। फिर वापस जाएँ, मेलेना को उठाओ। उसके बाद हम देखते हैं कि वह अपनी पत्नी के साथ घूमता हुआ उसी शहर में लौट आता है। उसके बाद उस समाज के सभी लोग दोनों की ओर रुख करने लगते हैं, लेकिन अब हर कोई उसका सम्मान करता है क्योंकि अब उसका पति है। उसके साथ होने से इस शहर के सभी लोग फिर से मेलेना का सम्मान करने लगे और ये देखकर सभी खुश हुए। कुल मिलाकर उसके बाद हम उसे फिल्म के आखिरी दृश्य में रेनाटो मेलेना से मिलते हुए देखते हैं जब कुछ चीजें गिरती हैं। मेलेना के बैग से रेनाटो उसे उठाता है और मेलेना को देता है और उसकी मदद करता है। काश मेलेना आपके पास होती, एक अच्छा भविष्य। और उसके बाद उन दोनों का ब्रेकअप हो जाता है और ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है। तो यह बात थी मेलेना की कहानी। अगर आपको कहानी पसंद आए तो पूरी फिल्म देखें और चाहें तो और भी देख सकते हैं। ये वीडियो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।